नमस्कार दोस्तों, मैं हेमेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल अल्टीमेट LAKSHYA पे। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं आप लोगों को history पढ़ा रहा हूं, तो आज ये मेरा जो आधुनिक history का है पार्ट नंबर सेवन होगा। इसके पहले जो मैंने छः पार्ट पढ़ाया हुआ है, तो छः पार्ट में जो है मैंने Modern History को स्टार्ट किया था, जहाँ पे मैंने फर्स्ट जो पढ़ाया था फर्स्ट पार्ट वो बंगाल में अंग्रेजों का आधिपत्य था, सेकेंड वो अंग्रेज और सिख, सिखों के बीच के संबंध था, और थर्ड पार्ट से जो है मैं बंगाल के governor और viceroy के बारे में पढ़ाना स्टार्ट किया हूँ। ठीक है दोस्तों, तो जो viceroy का जो ये पार्ट है ये मेरा पाँचवा नंबर पार्ट है, जो कि आखिरी नंबर पार्ट होगा। ठीक है, जो viceroy का पार्ट है ये कितना नंबर है, तो पाँचवा नंबर है, जो कि आखिरी नंबर होगा। ठीक है, इसके बाद हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसके बारे में हम लोग धीरे धीरे चर्चा करेंगे, और फिर लास्ट में जो भारत कैसे आज़ाद हुआ था, क्या क्या आंदोलन हुआ था महात्मा गांधी के द्वारा और भी जिसके इसके द्वारा आंदोलन हुआ था, हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यदि आप पहली बार हमारे चैनल से जुड़ रहे हैं तो ये सब्सक्राइब बटन को जरूर दबा लें और उसके बाद जो है ये बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें। इससे क्या होगा, हम लोग कोई भी वीडियो जैसे अपलोड करेंगे तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाएगा और वहाँ से जाकर के आप लोग तुरंत वीडियो देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो रहा सब्सक्राइब और बेल बटन की बात। उसके बाद क्या है कि यदि आपको इंस्टेंट कोई भी वीडियो देखना है तो यहाँ पे देखिए वीडियो के पास जो है ये आई आइकॉन बना हुआ होगा। इस आई आइकॉन को जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, आपको सारा वीडियो दिख जाएगा हमारा, तो वहाँ से भी आप जाकर के सारा वीडियो देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ऐसा आपको बताया मैंने कि एंशिएंट history का जो है मैंने तेरह पार्ट में वीडियो खत्म किया है, तो आप लोग जाकर के जो है वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, और वीडियो का जी जो है लिंक आपको कहाँ मिल जाएगा, तो हमारा जो ये वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होगा उसमें आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। फिर medieval history का जो है पंद्रह और प्लस एक रिवीजन पार्ट का मैंने जो है वीडियो किया है, तो वो भी जो है आपका उसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। फिर जो ये Modern History का जो इससे पहले का जो छः पार्ट है सारा का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे डाल दिया है, आप लोग वहाँ से भी जाकर के जो सारा वीडियो देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज जो ये viceroy का है मेरा पांचवा और आखिरी पार्ट होगा, जो कि ये पार्ट नंबर सेवन में हम लोग पढ़ेंगे। तो पांचवा और आखिरी पार्ट में जो हम लोग इरविन से आगे बढ़ेंगे, जो कि उसके बाद आगे हम लोग पढ़ते जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आप लोगों को पता है कि मैं जो पिछले पार्ट का क्वेश्चन आंसर करवाता हूँ, तो पहले हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे पिछले पार्ट में जो पढ़ाया गया है, उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। और मैं आप लोगों को एक और बात बताना देना चाहता हूँ कि ये जैसे ही viceroy का टॉपिक कंप्लीट होगा तो मैं एक जो है रिविजन लाऊंगा वीडियो, जो कि पूरा अभी जो बंगाल का governor से लेकर के जो भारत का अंतिम governorgeneral तक जहाँ तक होगा सारा का मैं एक बार क्वेश्चन आंसर आप लोगों को रिवीजन जरूर करवा दूंगा। उससे क्या होगा, आपका सारा गो थ्रू हो जाएगा एक बार में और सारा चीज़ आप लोग को याद हो जाएगा। तो चलिए जो प्रीवियस पार्ट का पहले क्वेश्चन आंसर है पहले हम लोग उसको करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए किया जाए क्वेश्चन आंसर। तो पिछले पार्ट में हम लोगों ने स्टार्ट किया था कर्जन के बारे में, तो वहां से क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है कि किस viceroy के समय में सिंचाई आयोग, पुलिस आयोग और विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना की गई थी? तो इसका उत्तर जाएगा लॉर्ड कर्जन। जो पुलिस आयोग में जो कौन सा डिपार्टमेंट का स्थापना हुआ था, तो आप लोगों को मैंने पिछले क्लास में पार्ट में बताया था, वो क्या था, सीआईडी था। सीआईडी की स्थापना जो है लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न क्या बनता है कि भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम का कब पास किया गया था? तो उन्नीस सौ चार में हुआ था, और उन्नीस सौ चार भी जो ये लॉर्ड कर्जन का ही कार्यकाल माना जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है कि किसकी अध्यक्षता में सिंचाई आयोग की स्थापना की गई थी? तो स्कॉट मनक्रिक की अध्यक्षता में जो है सिंचाई आयोग की स्थापना की गई थी। और सिंचाई आयोग जो है किस viceroy के कार्यकाल में हुआ था? तो लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में हुआ था। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं क्या बोलता है।
अगला प्रश्न है कि पुलिस आयोग की स्थापना जो है किसकी अध्यक्षता में हुई थी? तो एंड्रयू फ्रेजर के ही अध्यक्षता में पुलिस आयोग की स्थापना हुई थी। मैं जो है क्वेश्चन को थोड़ा धीरे धीरे बताऊँगा आप लोगों को, ताकि जो है आप लोग नोट भी कर सके, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है कि विश्वविद्यालय आयोग की के में किसकी अध्यक्षता में हुई थी? जो विद्या विश्वविद्यालय आयोग जो है किसकी अध्यक्षता में बनी थी? तो थॉमस रेले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना हुई थी या अध्यक्षता हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्या प्रश्न बनता है कि सैन्य अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए लॉर्ड कर्जन ने कहाँ कॉलेज की स्थापना की थी? तो केट्टा करके एक जगह है, वहां पे उन्होंने जो है कॉलेज की स्थापना की थी, ठीक है। अगला प्रश्न कि किस अधिनियम के तहत कर्जन ने भारत में पहली बार ऐतिहासिक इमारतों की सुरक्षा एवं मरम्मत की ओर ध्यान दिया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा प्राचीन स्मारक अधिनियम के तहत जो है, जो कि 1904 में पारित हुआ था, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसको नोट कर लें, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि प्राचीन स्मारकों की सुरक्षा और मरम्मत के लिए कर्जन ने किस विभाग की स्थापना की थी? तो भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो 1905 ईस्वी में हुआ था। और किसके कार्यकाल में हुआ था? तो लॉर्ड कर्जन के ही कार्यकाल में जो है बंगाल का विभाजन हुआ था। इन्होंने ही जो बंगाल का विभाजन कर दिया था, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न है कि लॉर्ड कर्जन के भारत विरोधी कार्यों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य कौन सा था? तो बंगाल का विभाजन, जो भारत के विरोध में जो काम किया था तो उसमें सबसे महत्वपूर्ण कौन सा काम था? तो बंगाल का विभाजन जो है लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में हुआ था। कब हुआ था? तो 1905 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। इसके बाद जो बंगाल का विभाजन रद्द भी हो गया था वो हम लोग आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। उसके बाद क्या है कि मुस्लिम लीग की स्थापना जो है किस viceroy के समय में हुई थी? तो उसका उत्तर जाएगा लॉर्ड मिंटो द्वितीय, जो कि 1905 से 1910 तक भारत के viceroy रहे थे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब और किसने की थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा 1906 ईस्वी में आगा खां और सलीमुल्लाह खां में खाने की थी। मैं पिछले पार्ट में जो इन दोनों का नाम बताना मैं भूल गया था, तो मैं इसलिए इस पार्ट को इसमें इसलिए मैं ये क्वेश्चन लेकर के आया हूँ कि ताकि आप लोग जो है इसको नोट कर लें कि जो मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी और कब की थी। तो ये मैंने बताया था कब की थी, लेकिन किसने की थी ये नहीं बता पाया था। तो आज मैं बता दे रहा हूँ आप लोग को, आप लोग जरूर नोट कर लें कि जो मुस्लिम लीग की स्थापना की थी वो की थी आगा खां ने और सलीमुल्लाह खां ने की थी, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ये मैंने पिछले पार्ट में भी डिस्कस किया था। तो मुस्लिम लीग की जो स्थापना है वो कहाँ हुई थी? ढाका में हुई थी। और कौन से viceroy के कार्यकाल में हुई थी? तो लॉर्ड मिंटो द्वितीय के कार्यकाल में हुई थी, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज पंचम का भारत आगमन किस viceroy के समय में हुआ था? तो उसका उत्तर हो जाएगा लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के ही कार्यकाल में जो है जॉर्ज पंचम जो है यहाँ भारत आए थे। कब आए थे? तो 1911 में आए थे। और 1911 में क्या हुआ था? तो 1911 में जो है इनके ही सामने जो रविन्द्रनाथ टैगोर ने स्वागत के गान के लिए राष्ट्रगान गाया था, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्या हुआ था? तृतीय दिल्ली दरबार हुआ था, उसी में जो है इनकी इनका स्वागत किया गया था, ठीक है। ये सब आप लोग नोट करके रखेंगे। अगला है कि प्रथम विश्व युद्ध किस viceroy के में के समय में शुरू हुआ था? तो यही लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के ही समय में जो है प्रथम विश्व युद्ध भी शुरू हुआ था।
अगला प्रश्न है कि प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत किस तारीख से मानी जाती है? तो 4 अगस्त 1914 ईस्वी से जो है प्रथम विश्व की शुरुआत मानी जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसको जरूर नोट कर लेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये है कि होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? तो मैंने पिछले पार्ट में इसको अच्छे से डिस्कस किया था, मैं एक बार फिर से आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जो होम रूल लीग की स्थापना है वो बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने की थी, लेकिन दोनों ने जो है अलग अलग स्थानों पर की थी। तो मैं भी आप लोग को ये भी बता देना चाहता हूँ कि तिलक ने जो है वो अप्रैल में किया था। कब? अप्रैल 1916 ईस्वी को, ठीक है, ये आप लोग याद रखेंगे। तो अप्रैल 1916 ईस्वी को जो बाल गंगाधर तिलक जी ने किया था वो कहाँ किया था? तो कर्नाटक में किया था, और कहाँ किया था? महाराष्ट्र में किया था, ठीक है। और नेक्स्ट जो इन्होंने किया था एनी बेसेंट ने, इन्होंने किया था सितंबर में 1916 में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, सितंबर 1916 में जो इन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की थी। और वो इन्होंने कहाँ किया था? तो वो जो इन्होंने किया था वो किया था मद्रास में, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको जरूर नोट कर लेंगे। तो कहाँ किया था इन्होंने? तो मद्रास में इन्होंने जो है किया था होम रूल लीग की स्थापना, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किसने और कब हार्डिंग द्वितीय पर बम फेंका जिससे वह घायल हो गया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा 1912 ईस्वी में क्रांतिकारी रास बिहारी बोस ने, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो हार्डिंग जो द्वितीय थे viceroy भारत के, उन पर जो है बम फेंका, फेंका था किसने? तो रास बिहारी बोस ने, जिससे क्या हुआ था, यह हार्डिंग द्वितीय जो है ये घायल हो गया था, ठीक है। अगला प्रश्न कि रॉलेट एक्ट जो है किस viceroy के कार्यकाल में आया था? तो लॉर्ड चैम्सफोर्ड के कार्यकाल में जो है रॉलेट एक्ट भारत आया था। और ये कब पास हुआ था? तो 1919 में जो है रॉलेट एक्ट पास हुआ था। और इसका भी मैंने एक महत्वपूर्ण घटिया बता, घटना बताया था, वो अभी नेक्स्ट हम लोग इस डिस्कस करेंगे प्रश्न में। तो इसका जो नेक्स्ट घटना हुआ था वो हुआ था क्या? प्रसिद्ध जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है। तो जो प्रसिद्ध बाग जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था वो किसके कार्यकाल में हुआ था? तो वो लॉर्ड चेम्सफोर्ड के कार्यकाल में हुआ था। और कब हुआ था? तो मैंने पिछले बार पिछले क्लास में डिस्कस भी किया था, तो 13 अप्रैल 1919 को, ठीक है, आप लोग जरूर नोट कर लेंगे। तो 13 अप्रैल 1919 को जो है, थर्टीन अप्रैल 1919 ईस्वी को जो है क्या हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है। अब चलिए आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। अगला प्रश्न है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड को कब अंजाम दिया गया था? अभी जस्ट मैंने डिस्कस किया था, तो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। और इसका पीछे रीजन क्या था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड में एक सभा हो रही थी, ठीक है। वो सभा किस चीज़ के लिए हो रही थी? तो जो रॉलट एक्ट जो पास हुआ था 1919 में, उसी के लेकर के एक सभा हो रही थी। तो उसी में जो मैंने पिछले अभी जो पार्ट में आप लोगों से पूछा था कमेंट के माध्यम से बताने के लिए, तो कौन से जनरल डायर थे? जनरल डायर दो थे, एक ओ डायर थे और एक डायर ए डायर थे। तो इनमें से जो ए डायर है, यही इन्होंने ही जनरल जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है उसको अंजाम दिया था। और इसे जो है अमृतसर का कसाई के नाम से भी कहा जाता है। तो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन गया कि जो अमृतसर का कसाई किसे कहा जाता है? तो जो है जनरल ए डायर को कहा जाता है, ठीक है। यही जो जलियांवाला बाग हत्याकांड का जिम्मेदार व्यक्ति था, ठीक है।
अब अगला प्रश्न है कि गांधी जी द्वारा चलाया गया पहला असहयोग आंदोलन किस घटना के कारण स्थगित कर दिया गया? तो चौरी चौरा की घटना के बाद। चौरी चौरा की घटना मैंने पिछले बताया था कि पुलिस स्टेशन को जो है क्रांतिकारियों ने जला दिया था, उसमें बहुत सारे पुलिस जो है मारे गए थे पुलिसकर्मी, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है कि चौरी चौरा की घटना कब और कहाँ हुई? तो 1922 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में जो है चौरी चौरा की घटना हुई, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, गोरखपुर जिले में 1922 ईस्वी को चौरी चौरा की घटना हुई। अगला प्रश्न है कि किस viceroy के समय में चौरी चौरा की घटना हुई थी? तो लॉर्ड रीडिंग के समय में ही जो है चौरी चौरा हत्याकांड हुआ था, जो कि 1921 से 1926 ईस्वी तक जो है भारत पर viceroy के रूप में काम किए थे, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न है कि काकोरी रेल कांड कब हुआ था? तो 1950 ईस्वी में लॉर्ड रीडिंग के कार्यकाल में जो है काकोरी रेल कांड हुआ था। मतलब इसमें जो है जो जो ब्रिटिश लोग जो उसमें रेल चल रही थी उसमें रेल को इन्होंने लूटा था। किसने? जो भारत के क्रांतिकारी लोग थे उन्होंने जो है रेल को लूटा था, इसलिए काकोरी रेलकांड इसे बोला जाता है। अगला प्रश्न क्या है कि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था? तो 1921 ईस्वी में जो है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको एकदम मार्क करके रख लेंगे, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न है कि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो किसके द्वारा गठन किया गया था? तो एम एन राय के द्वारा जो है भारतीय जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसका गठन किया गया था, ठीक है। अगला और आखिरी क्वेश्चन है कि विश्व भारती विश्वविद्यालय ने किस viceroy के समय में कार्य करना आरंभ किया था? तो 1922 ईस्वी में लॉर्ड रीडिंग के समय में जो है विश्वविद्यार्थी जो विश्व भारती जो विद्यालय है विश्वविद्यालय है इसने जो है काम करना आरंभ किया था, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा क्वेश्चन आंसर का सिलसिला। अब हम लोग चलते हैं आज के पार्ट के बारे में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पार्ट। तो लॉर्ड रीडिंग के बाद जो है लॉर्ड इरविन बने भारत के viceroy, जिन्होंने 3 अप्रैल 1926 से 18 अप्रैल 1931 तक शासन किया। फिर लॉर्ड लॉर्ड विलिंगटन बने, फिर लॉर्ड लिनलिथिंगो, फिर लॉर्ड वेवेल, फिर लॉर्ड माउंटबेटन। फिर उसके बाद जो है ये जो viceroy का पद है ये किस नाम से जाने लगा? तो भारतीय संघ के governorgeneral के नाम से जाने लगा। तो इसमें जब जब भारत को आज़ादी मिल गई तो उसमें फिर लॉर्ड लॉर्ड जो है माउंटबेटन को भारतीय संघ का governorgeneral बना गया। और उसके बाद जो है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जो आखिरी governorgeneral बने भारतीय भारतीय बने, ठीक है। और ये जो है मात्र एक बात एकमात्र ऐसे भारतीय हैं जो कि governorgeneral के पद पर रहे थे, ठीक है। तो चलिए धीरे धीरे हम इनके सारे के बारे में विस्तार से पढ़ते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब। तो लॉर्ड इरविन, इरविन के शासनकाल में क्या क्या हुआ था? तो इसके काल में जो है हरकोट बलहर समिति का गठन हुआ था, ठीक है। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है हरकोट बलहर समिति का गठन हुआ था। दूसरा जो है लॉर्ड इरविन के काल में जो है साइमन जो है कमीशन भारत आया था, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, साइमन कमीशन जो भारत आया था ये लॉर्ड इरविन के कार्यकाल में आया था। फिर 1928 ईस्वी में मोहरू मोतीलाल नेहरू ने नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, ठीक है। तो ये एक टाइप का जो है संविधान टाइप का कुछ था जो ये उन्होंने प्रस्तुत किया था लॉर्ड इरविन के समय में। उसके बाद क्या है, गांधी जी ने 1930 में नमक आंदोलन आरंभ करते हुए डांडी मार्च किया था, ठीक है। जब हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे स्वतंत्रता संग्राम के बारे में तो इस इस चीज़ को हम लोग बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे कि वो लोग, उन्होंने कहाँ से नमक आंदोलन स्टार्ट किया था, डांडी मार्च कहाँ से कहाँ गए थे, सारा चीज़ हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में संपूर्ण स्वराज का संकल्प लिया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संपूर्ण स्वराज का जो है संकल्प लिया गया था कब, तो लॉर्ड इरविन के ही समय में लिया गया था। और कब लिया गया था, तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लिया गया था संपूर्ण स्वराज का संकल्प, ठीक है। चलिए वो हम लोग आगे पॉइंट में देखते हैं, ठीक है। 1930 को जो है गांधी जी ने है डांडी यात्रा प्रारंभ की थी, ठीक है। उसके बाद प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था 1930 में। ये सारा जो है बहुत महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं लॉर्ड इरविन के कार्यकाल के, तो इसलिए मैं उसको पॉइंट वाइज वाइज डिस्कस कर रहा हूँ। उसके बाद क्या हुआ था, लॉर्ड इरविन के कार्यकाल में 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है गांधी इरविन समझौता, ठीक है। इसको आप लोग जरूर नोट करके रखें। किसके किसके बीच में हुआ था, तो महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के समय में हुआ था, ठीक है, दोनों दोनों के बीच में हुआ था। और कब हुआ था, तो 5 मार्च 1931 ईस्वी को। अगला क्या है कि 1928 में गांधी कृषि से संबंधित रॉयल कमीशन की नियुक्ति हुई थी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। 1928 में कृषि से संबंधित रॉयल कमीशन की नियुक्ति हुई थी। फिर क्या है नेक्स्ट कि लॉर्ड इरविन के कार्यकाल में पब्लिक सोसाइटी के विरोध में 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा जो है दिल्ली सेंट्रल के असेंबली में बम फेंका गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि जो दिल्ली सेंट्रल की एकेडमी में जो बम फेंका था वो किसने किसने फेंका था, तो भगत सिंह ने और बटुकेश्वर दत्त ने, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसको जरूर याद करके रखेंगे। अगला पॉइंट क्या है कि इनके समय में जो है साइमन कमीशन की नियुक्ति हुई थी और गांधी जी ने जो है 12 मार्च 1930 ईस्वी को दांडी यात्रा प्रारंभ प्रारंभ किया। अभी जस्ट मैंने बताया था। और इस चीज़ के लिए मैं बता दूं, ये जो इन्होंने बटु बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने जो बम फेंका था तो उसमें उन्होंने नारा नारा लगाया था, ठीक है, कि साइमन कमीशन वापस जाओ। और ये नारा लगाने वाले एक और थे कौन, तो बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग जरूर याद करेंगे, ठीक है। सॉरी, लाला लाजपत राय, मैं गलत बोल दिया था, तो वो जो है लाला लाजपत राय थे, बाल गंगाधर तिलक नहीं थे, उन्होंने ही ये नारा दिया था, ठीक है। तो चलिए अब अगला अगला देखते हैं पॉइंट क्या है। तो इरविन के बाद आए लॉर्ड विलिंगटन। विलिंगटन ने 1931 से 1936 तक शासन किया। लॉर्ड विलिंगटन के कार्यकाल में द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन हुआ, मतलब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुआ इनके कार्यकाल में कौन सा, द्वितीय और तृतीय हुआ, ठीक है। 1932 ईस्वी में देहरादून में भारतीय सेना अकादमी, इंडियन मिलिट्री एकेडमी की जो है स्थापना की गई, आईएमए की स्थापना की गई। उसके बाद उन्नीस सोलह अगस्त 1932 ईस्वी की घोषणा में मैकडोनाल्ड एडवर्ड की घोषणा की गई, ठीक है, मैकडोनाल्ड अवार्ड की घोषणा की गई उन्नीस सौ बत्तीस बत्तीस में, कब, 16 अगस्त को, ठीक है, इंपॉर्टेंट सारा पॉइंट है। उसके बाद उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था। और ये सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या था ये हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे, लेकिन मैं थोड़ा सा शॉर्टकट में आप लोग बता देता हूँ कि ये था कि जो सविनय जो है अवज्ञा करेंगे, मतलब कोई भी जो मतलब अंग्रेजों का काम है उसका आज्ञा को नहीं मानेंगे, अवज्ञा किया जाएगा, उनका जो है कोई भी चीज़ यूज नहीं किया जाएगा। इस तरह से उन्होंने सविनय अवज्ञा की शुरुआत की थी। कब, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। अगला पॉइंट क्या बनता है कि 1935 ईस्वी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पारित हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आप लोग जरूर याद करेंगे। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कब पारित हुआ था? तो 1935 ईस्वी में पारित हुआ था। किनके कार्यकाल में? तो लॉर्ड विलिंगटन के कार्यकाल में पारित हुआ था। ठीक है, चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं क्या है। अगला पॉइंट है कि लॉर्ड विलिंगटन के कार्यकाल में 1935 में बर्मा को भारत से अलग कर दिया था। जो बर्मा देश है उसको जो है भारत से अलग कर दिया था। कब? तो 1935 ईस्वी में। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको जरूर नोट करेंगे। 1935 ईस्वी में बर्मा जो है भारत से अलग हो गया था। अगला है क्या कि लॉर्ड विलिंगटन के कार्यकाल में भारतीय किसान सभा की स्थापना की गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है कि 21 जनवरी 1936 ईस्वी को जॉर्ज पंचम की मृत्यु हुई और एडवर्ड अष्टम का राज्यरोहण हुआ। ठीक है, उसके बाद अगला पॉइंट क्या है कि इसके शासन की सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या थी? 1935 में भारत का शासन अधिनियम। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत का शासन अधिनियम कब पारित हुआ था? 1935 ईस्वी में। जो है ये लॉर्ड विलिंगटन के समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना थी। उसके बाद क्या हुआ, इसी अधिनियम के तहत जो क्या हुआ था कि जो viceroy के पद को जो है पुनः governor जनरल कहा जाने लगा था। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा पद, कौन सा ये था अधिनियम था? तो भारत शासन अधिनियम। ठीक है, इसके तहत क्या हुआ, viceroy के पद को जो है फिर से governor जनरल के नाम से जाना जाने लगा। ठीक है, चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं क्या है। तो विलिंगटन के बाद कौन आए? तो लॉर्ड लिनलिथिगो आए। इन्होंने कब से कब तक शासन किया? तो 1938 ईस्वी से 1943 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया। इनके शासनकाल की जो महत्वपूर्ण घटना क्या क्या है? तो उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस छोड़कर फॉरवर्ड ब्लॉक नामक एक अलग पार्टी का गठन किया था। क्वेश्चन बहुत बार पूछता है कि फॉरवर्ड पार्टी का गठन किसने किया था, तो इसका उत्तर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस ने। और कब किया था? तो उन्नीस सौ उनचालीस में किया था। कौन से viceroy थे उसमें या कौन से भारत के governor जनरल थे? तो वो हो जाएंगे लॉर्ड लिनलिथिगो। ठीक है, अगला पॉइंट क्या है कि उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध में विश्व युद्ध शुरू होने पर प्रांतों की कांग्रेस मंत्रिमंडल को त्यागपत्र दे दिया था। ठीक है, प्रांतों की जो कांग्रेस मंत्रिमंडल है उसको जो है त्यागपत्र दे दिया गया था। तो उन्नीस सौ उनचालीस में है द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। ठीक है, चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं क्या है। अगला पॉइंट है कि 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस के रूप में मनाया था। ठीक है, 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को मुस्लिम लीग ने क्या किया था? तो मुक्ति दिवस के रूप में मनाया था। और मुस्लिम लीग की जो स्थापना किसने की थी? तो सलीमुल्लाह खा, खान ने की थी और आगा खान ने की थी। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट है कि 1940 ईस्वी में जो है मई 1940 में विंस्टन चर्चिल जो है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने थे। तो उसमें किनका कार्यकाल चल रहा था? तो लॉर्ड लिनलिथिगो का कार्यकाल चल रहा था। ठीक है, चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं। अगला क्या पॉइंट है कि उन्नीस सौ बाईस ईस्वी, बयालीस ईस्वी में क्या है, क्रिप्स मिशन आया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्रिप्स मिशन कब आया था? तो उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में। किसके समय में आया था? तो लिनलिथिगो के समय में आया था। नेक्स्ट है कि 1943 में सिंगापुर में आज़ाद हिंद फौज का गठन हुआ था। आज़ाद हिंद हिंद फौज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। कब गठन हुआ था? तो उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में। उसके बाद क्या हुआ था कि 1943 के लाहौर अधिवेशन में मुस्लिम लीग के मुसलमानों के लिए अलग राज्य की मांग करते हुए पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया गया था 1940 ईस्वी में। ठीक है, उसके बाद 1940 ईस्वी में ही जो है कांग्रेस द्वारा व्यक्तिगत असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया गया था। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको भी नोट करते जाएंगे। जो कांग्रेस द्वारा जो व्यक्तिगत आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था, तो 1940 ईस्वी में। नेक्स्ट है क्या कि 1942 ईस्वी में गांधी जी ने करो या मरो का नारा देकर भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, जब हम लोग गांधी जी के बारे में पढ़ेंगे तो सब चीज़ को एक बार विस्तार से हम लोग जरूर डिस्कस करेंगे। तो चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं क्या है, अगले viceroy कौन थे। तो अगले viceroy के रूप में आए थे लॉर्ड वेवेल। लॉर्ड वेवेल जो है इन्होंने 1943 से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक शासन किया। सैंतालीस ईस्वी के जो है कैसे कैसे क्या क्या हुआ था वो हम दो लोग देखेंगे। तो क्या है कि लॉर्ड वेवेल ने जो है 25 जून 1945 को शिमला सम्मेलन बुलाया और वेवेल जो कि वेवेल प्लान के रूप में जाना जाता है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेवेल प्लान के रूप में क्या जाना जाता है, तो शिमला, शिमला सम्मेलन को वेवेल प्लान के रूप में जाना जाता है। तो 25 जून 1945 ईस्वी को। उसके बाद क्या है कि 1945 ईस्वी में लेबर पार्टी के क्लीमेंट एटली ब्रिटेन प्रधानमंत्री बने। ठीक है, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने। तो कौन बने, तो 1945 के प-, में जो कौन था, लेबर पार्टी के क्लीमेंट एटली, ये कौन बने, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने। उसके बाद क्या हुआ अगला पॉइंट कि नवंबर 1945 में आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों ने जो है क्या, सैनिकों पर क्या हुआ था, लाल किले पर मुकदमा चला था। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि 1945 में आज़ाद हिंद के जो फौज के सैनिक था उन पे जो लाल किले के पर मुकदमा चला था। उसके बाद क्या क्या पॉइंट है कि जुलाई 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ और 9 दिसंबर 1946 में इसकी प्रथम बैठक बुलाई गई। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि संविधान सभा का जो गठन कब हुआ था, तो 1946 में जुलाई में, और इसकी प्रथम बैठक कब हुई थी, तो 9 दिसंबर 1946 में संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी। आप लोग इसको जो है नोट करते जाएंगे, ये मैं इसलिए धीरे-धीरे बता रहा हूँ ताकि इसको आप लोग अच्छे से नोट कर सकें। मैं फिर से एक बार डिस्कस करना चाहता हूँ कि जुलाई 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ और 9 दिसंबर 1946 में जो है इसकी प्रथम बैठक बुलाई गई थी। ठीक है, यहाँ गठन हुआ और 9 दिसंबर को इसकी बैठक बुलाई गई। तो चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं क्या है। वेवेल के कार्यकाल की और एक महत्वपूर्ण घटना है क्या कि 8 फरवरी 1946 को बंबई में नौ सैनिकों द्वारा विद्रोह हुआ, जो नौ सेना के सैनिक थे उनके द्वारा विद्रोह हुआ। 19 फरवरी 1946 को कैबिनेट मिशन की जो है घोषणा हुई और 24 मार्च 1946 को है कैबिनेट, कैबिनेट मिशन कहाँ पहुंच गया, तो दिल्ली पहुंच गया। ठीक है, अगला पॉइंट क्या बनता है कि 2 सितंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू के, के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन हुआ। मतलब इन्होंने जो है अंग्रेज को बिना बताए जो है एक अंतरिम सरकार का गठन किया, जिसका नेतृत्व किसने किया था, जवाहरलाल नेहरू ने। और कब हुआ था, 2 सितंबर 1946 में। अगला पॉइंट क्या है कि 20 फरवरी को क्लीमेंट एटली ने घोषणा की कि 30 जून 1948 तक भारतीयों की सत्ता को हस्तांतरण कर दिया जाए। मतलब जो 20 फरवरी को जो है इन्होंने क्या घोषणा कर दिया, तो कि जो 30 जून 1948 तक जो है भारत को जो है आज़ादी मिल जाएगी और भारतीय को जो है उनको उनकी सत्ता मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं और अगले viceroy के रूप में कौन आए थे।
तो अगले viceroy के रूप में जो आए वो आए कौन? तो लॉर्ड माउंटबेटन। इन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अड़तालीस तक शासन किया। इनके शासनकाल की महत्वपूर्ण घटना क्या है? तो घटना से पहले ये क्या है कि ये लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन जो है भारत के अंतिम viceroy थे और ये जो है भारत के जो है आखिरी viceroy थे जो कि इंग्लैंड के थे, ठीक है। जो ब्रिटिश viceroy थे ये आखिरी थे लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। इन्हीं के समय में जो है भारत को आज़ादी मिली थी। तो 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है माउंटबेटन योजना की घोषणा की गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बहुत बार आया गया है। तो जो 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है क्या है, तो लॉर्ड माउंटबेटन की जो योजना को की घोषणा की गई थी। उसके बाद क्या होता है, इसके तहत में जो है भारत का विभाजन होना था और जो है उसके बाद जो है भारत का विभाजन हो गया था। जैसा हम लोग जानते हैं भारत जो है दो विभागों में बढ़ गया था, तो एक जो है भारत और दूसरा पाकिस्तान, ठीक है। इसी कारण इसी का इसी के जो है ये इसका उत्तरदायी कौन था, तो माउंटबेटन था, भारत और पाकिस्तान का विभाजन का, ठीक है। उसके बाद क्या है कि 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पेश किया गया। उसके तहत क्या हुआ, तो जिससे 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रेरित करके भारत की स्वतंत्रता की घोषणा कर गई और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है हम लोग सब जानते हैं कि भारत जो है स्वतंत्र हो गया, ठीक है। चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं क्या है। उसके बाद का क्या पॉइंट है कि जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम जो है भारत के दो राज्यों के दो दो टुकड़े कर दिया। तो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम क्या था, जो माउंटबेटन ने किया था, इसमें भारत के दो टुकड़े हो गए, तो एक भारत हो गया और दूसरा पाकिस्तान हो गया, जो दो राज्यों में बढ़ गया। और क्या हुआ कि माउंटबेटन को जो है स्वतंत्र भारत का प्रथम governorgeneral बनाया गया, ठीक है। तो इसमें जो ये पद हो गया था, ये हो गया था भारतीय संघ का governor, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको जरूर नोट करेंगे। माउंटबेटन जो है प्रथम भारतीय संघ के governor थे, ठीक है। और इसमें जो पाकिस्तान और भारत और पाकिस्तान के बीच में जो रेखा खींची गई थी, उस रेखा को हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग अभी सब जानते हैं, उसको एलओसी बोला जाता है, लाइन ऑफ कंट्रोल। इसका एक और नाम क्या है जो पूरा निर्धारित किया जाता है कि जो भारत जो रेखा है कैसे कैसे गई है, तो उसका नाम है वो रेड क्लिफ लाइन है। कौन सा नाम है, तो रेड क्लिफ लाइन है। और ये किसके ऊपर से डिनोटेड है, तो रेड क्लिफ नाम के एक व्यक्ति थे जिन्होंने यह रेखा खींची थी, इसीलिए इसका नाम है रेड क्लिफ लाइन, ठीक है, जो कि भारत और पाकिस्तान के सीमा को निर्धारण करता है। कौन सा, तो फिर से आप लोग नोट कर लेंगे, रेड क्लिफ लाइन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये किसके नाम पे था, तो रेड क्लिफ करके एक आदमी थे जिन्होंने जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में जो है सीमा का निर्धारण किया था। अगला और जो आखिरी है वो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, जिन्हों जिन्होंने 1948 से 1950 तक जो है भारत के अंतिम governorgeneral जो या भारतीय संघ के अंतिम governor जनरल के जनरल के रूप में क्या हुआ था, इन्होंने शासन किया था। और ये एकमात्र भारतीय थे जो कि governorgeneral के पद पर रहे थे, ठीक है। इनके शासनकाल में क्या हुआ था कि 26 जनवरी 1950 को हमारे जो है संविधान लागू हुआ था, जिसको हम लोग अभी गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, जो गणतंत्र दिवस की जो है गणतंत्र की स्थापना हुई। और इसी में क्या हुआ था कि जो राजेंद्र प्रसाद थे उनको भारत का प्रथम राष्ट्रपति बनाया गया और governorgeneral पद के जो है समाप्त कर दिया गया। तो इस तरह से जो है भारत को आज़ादी मिल गई और उसके बाद जो 1950 में हमारा भारत देश जो है वो गणतंत्र हो गया। और गणतंत्र के बाद जो है राजेंद्र प्रसाद जी को जो है क्या बना दिया गया, तो भारत का प्रथम राष्ट्रपति बना दिया गया, ठीक है।
अब ये जो हो गया हमारा आज का पार्ट हो गया। अब जो हम लोग कल जो इसमें आएंगे दोस्तों, तो हम लोग इसमें आएंगे क्या, तो सारा जो क्वेश्चन आंसर है हम लोग उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज का पार्ट आप लोगों को कैसा लगा हमको हम लोग को जो है जरूर आप कमेंट करके बताएं कि आज का पार्ट कैसा लगा दोस्तों, ठीक है। हम लोग हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके जुड़ने के लिए जो है इसका जो लिंक है यहाँ पे आप लोग को दिख रहा है, इस लिंक को जो है हम लोगों ने क्या किया है, लिंक को जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप लोग जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा, जा करके जो है लिंक को लिंक से क्या कर सकते हैं, हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। और ज्वाइन करने के बाद जितना भी हम लोग पीडीएफ है, ठीक है, पीडीएफ जो मैं भी जस्ट आज जो क्वेश्चन आंसर किया हूँ इसका पीडीएफ मैं उसमें डाल दिया हूँ। आप लोग जा करके जो है पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और याद कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। वीडियो का लिंक जो है मैंने सारा जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है, आप लोग वहाँ से भी जा करके सारा वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आप लोग जो है घर में अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।